Hello दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel AM E-LEARNING में। और आज की क्लास में हम आपको बताएंगे टैली के अंदर Sales Voucher क्या होता है और इस वाउचर के अंदर किस प्रकार के ट्रांजैक्शनों को रिकॉर्ड किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Sales Voucher होता क्या है। विक्रय वाउचर के अंदर माल के विक्रय संबंधित सभी प्रकार के लेन देनों को रिकॉर्ड किया जाता है, चाहे वो लेन देन उधार हो या नगद हो। इसमें सभी प्रकार के ट्रांजैक्शनों को हम रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन वो माल के विक्रय से संबंधित होने चाहिए। और बात करें हम Sales Voucher के अंदर ट्रांजैक्शनों को किस प्रकार से हम मेंशन करेंगे, इनकी एंट्रियों को किस प्रकार से हम पोस्ट करेंगे, वो हम आपको स्टेप बाय स्टेप इस क्लास में आपको समझाने वाले हैं। तो चलो हम सबसे पहले Sales Voucher को ओपन कर लेते हैं। Sales Voucher को ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ ट्रांजैक्शन के अंदर accounting vouchers पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे कुछ vouchers की लिस्ट दे रखी है, यहाँ से हम Sales Voucher पे क्लिक करके या फिर इसके सामने इसकी शॉर्टकट दे रखी है F8, तो यहाँ से क्लिक करके भी आप यूज कर सकते हो। तो चलो हम Sales Voucher पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे हम Sales Voucher पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास में Sales Voucher ओपन हो जाता है। जैसे कि हमने पिछली क्लास में आपको परचेज वाउचर के बारे में अच्छे से समझाया था, उसके अंदर हमने सभी प्रकार के ट्रांजैक्शन को DR और CR में भी रिकॉर्ड करके बताया था, साथ में ही कुछ ट्रांजैक्शनों को हम बिल के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड करके भी आपको बताए थे। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे रखा है, वहां से जाकर के आप उस क्लास को अच्छे से देख सकते हो। क्योंकि मैंने कहा था टैली के अंदर अगर आप सभी प्रकार की चीज़ों को एक अच्छी तरीके से सीखना चाहते हो तो आपको सभी वीडियो स्टेप बाय स्टेप ही देखने होंगे, ताकि आपको टैली प्रॉपर तरीके से समझ में आ सके। तो उसी प्रकार से जैसे हमने पिछली क्लास में परचेज वाउचर के अंदर ट्रांजैक्शनों को रिकॉर्ड किया था, वैसे ही हम Sales Voucher में भी ट्रांजैक्शनों को रिकॉर्ड करके आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम Sales Voucher के अंदर कुछ ट्रांजैक्शनों को DR और CR के अंदर हम रिकॉर्ड करके देखेंगे। अब यहाँ पे हमारे जो वाउचर है Sales Voucher, वो बिल के अकॉर्डिंग ओपन हो रखा है, तो इसको हम DR और CR में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके लिए हमें एज ए वाउचर का यूज करना होगा। इसके लिए आप शॉर्टकट भी यूज कर सकते हो Ctrl+V, या फिर एज ए वाउचर पे क्लिक करके भी आप इसको DR और CR में कन्वर्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले हम Ctrl+V के माध्यम से इस वाउचर को DR और CR में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे Sales Voucher DR और CR में कन्वर्ट हो चुका है। तो सबसे पहले हम कुछ ट्रांजेक्शनों के आधार पे यहाँ पे DR और CR में एंट्री को पोस्ट करके देखेंगे Sales Voucher के अंदर। तो यहाँ पे हमने कुछ लिस्ट बना रखी है ट्रांजेक्शनों की, तो जिनको हम Sales Voucher के अंदर रिकॉर्ड करके देखेंगे। तो पहला ट्रांजेक्शन यहाँ पे 10,000 रुपये का माल बेचा, तो हमने ये जो 10,000 रुपये का माल बेचा है वो नगद बेचा है, तो इसकी एंट्री होगी cash account DR to sales. तो चलो हम इसको टैली में रिकॉर्ड करके आपको दिखाते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले दे रखा है रेफरेंस नंबर, तो यहाँ पे हम रेफरेंस नंबर डालेंगे। आप यहाँ रेफरेंस नंबर में कुछ भी डाल सकते हो, जो भी आपके ट्रांजैक्शन के रेफरेंस नंबर है। इसके बाद में एंटर करेंगे। यहाँ से यहाँ पे दे रखा है DR पक्ष, तो DR में जो एंट्री हमने ट्रांजैक्शन की बनाई थी वो एंट्री है cash account DR to sales account. तो यहाँ पे DR पक्ष में हम कैश को मेंशन करेंगे। यहाँ पे अमाउंट था अपना 10,000 रुपये, तो यहाँ पे हम 10,000 टाइप करेंगे, एंटर करेंगे। और CR पक्ष में था अपना सेल्स अकाउंट। अगर आपके पास में सेल्स अकाउंट पहले से बना हुआ है तो आप यहाँ पे डायरेक्टली एंटर कर सकते हो सेल्स अकाउंट को, और अगर आपके पास में पहले से सेल्स अकाउंट नहीं बना हुआ है तो इसके लिए आपको Alt+C press करके आपको लेजर क्रिएट करना होगा। तो यहाँ से हम sales voucher का लेजर क्रिएट कर लेते हैं। सेल्स अकाउंट, जैसा कि आप जानते हो सेल्स अकाउंट सेल्स अकाउंट के ही अंडर ग्रुप जाता है, तो इसलिए हम यहाँ पे सेल्स अकाउंट सेलेक्ट कर लेते हैं और एंटर करते हैं और इसको एंटर करके हम एक्सेप्ट कर लेंगे। हम DROCR में एंट्री को पोस्ट किया। चलो हम कुछ एग्जाम्पल और ले लेते हैं यहाँ से। सेकंड अपने पास में एग्जाम्पल है, राम एंड सन्स कंपनी को 20,000 रुपये का माल बेचा जिसका भुगतान चेक द्वारा किया गया है। जैसा कि हमने आपको पहले भी समझाया था कि जितने भी अगर आप चेक के माध्यम से पेमेंट करते हो तो वहाँ पे चेक के स्थान पर बैंक का यूज करना है। तो देखो यहाँ पे हमने राम एंड सन्स कंपनी को 20,000 रुपये का माल बेचा है जिसका भुगतान चेक से किया है। तो इस ट्रांजेक्शन को भी हम sales voucher में मेंशन करके आपको दिखाने वाले हैं। तो चलो हम टैली पे चलते हैं। यहाँ से वही हम रेफरेंस नंबर डालेंगे, एंटर करेंगे। जो ट्रांजेक्शन था राम एंड सन्स कंपनी को जो हमने 20,000 रुपये का माल बेचा था और जिसका भुगतान चेक के माध्यम से प्राप्त किया गया है, तो इसका ट्रांजेक्शन का एंट्री होगा bank account DR to sales. तो हम उस एंट्री को sales voucher में मेंशन करेंगे। तो यहाँ पे आएगा बैंक अकाउंट 20,000 रुपीज़, एंटर करते हैं। यहाँ पे कुछ चेक की इन्फॉर्मेशन है बैंक डिटेल के अकॉर्डिंग, तो आप वो भी आप फिल कर सकते हो, अदरवाइज आप एंटर करके एक्सेप्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे सेल्स अकाउंट को मेंशन करेंगे। सेल्स अकाउंट आपको बार बार क्रिएट करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि सेल्स अकाउंट प्रत्येक कंपनी के अंदर एक बार ही बनाया जाता है। इसको भी हम एंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम एक उधार का एक ट्रांजेक्शन भी sales voucher में रिकॉर्ड करके अच्छे से देख लेते हैं ताकि आपको उधार के ट्रांजेक्शन भी अच्छे से समझ में आ जाए। तो एक ट्रांजेक्शन हम ले लेते हैं मैनुअली। XYZ company को 20,000 रुपये का माल बेचा, तो यहाँ पे XYZ company को 20,000 रुपये का माल बेचा है, तो इसकी एंट्री होगी XYZ company account DR to sales account. तो चलो इसको भी हम sales voucher में मेंशन करके आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे वही हम रेफरेंस नंबर डालेंगे, एंटर करेंगे, DR में XYZ company को मेंशन करेंगे। यहाँ पे XYZ company का लेजर पहले से क्रिएट नहीं किया हुआ है, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली क्रिएट कर सकते हो। तो इसके लिए हम Alt+C press करेंगे, XYZ company, और यहाँ पे जितने भी हम माल जब सेल करते हैं तो जितने भी अपनी कंपनी जो होती है या व्यक्ति होता है वो हमारे लिए सन्ड्री डेटर्स होता है, तो इसको हम सन्ड्री डेटर्स के अंडर डालेंगे, एंटर करेंगे और एंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने 20,000 रुपये का माल उसको सेल किया था, तो यहाँ पे 20,000 रुपये हम एंटर करेंगे। Then यहाँ पे सेल्स वाउचर को हम क्रेडिट करेंगे और एंटर करते हुए इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। इस प्रकार से हम सेल्स वाउचर में उधार की एंट्री को भी हमने मेंशन करके देख लिया। तो ये तो था हमारा DROCR में सेल्स वाउचर के अंदर ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना। अब हम बात करते हैं सेल्स वाउचर के अंदर बिल के अकॉर्डिंग ट्रांजैक्शनों को रिकॉर्ड करना। तो सबसे पहले सेल्स वाउचर को बिल के अकॉर्डिंग रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें एज ए इनवॉइस कन्वर्ट करना होगा। तो इसके लिए आप Ctrl+V use कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे अपने सेल्स वाउचर कन्वर्ट हो चुका है। सेल्स वाउचर भी दो प्रकार से रिकॉर्ड करते हैं, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था। एक तो आइटम वाइज हम ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करते हैं कि हमने क्या क्या आइटम खरीदा है, कितनी कितनी क्वांटिटी में खरीदा है। देखो यहाँ पे आइटम वाइज शो कर रहा है और कितनी कितनी क्वांटिटी क्या रेट है वो यहाँ पे हम मेंशन कर लेंगे। और एक होता है अपना पर्टिकुलर के हिसाब से, जिसमें डायरेक्टली हमने इतने रुपए का माल सेल किया, यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे हम एक एक चीज़ को स्टेप बाय स्टेप करके अच्छे से समझाएंगे। तो मान लीजिए यहाँ पे हम एक ट्रांजेक्शन ले लेते हैं जिसके आधार पे हम आपको यूज करके दिखाने वाले हैं। आर्यन लिमिटेड कंपनी निम्नलिखित स्टॉक आइटम्स बेचती है, जो यहाँ पे स्टॉक आइटम्स की एक लिस्ट दे रखी है, कंप्यूटर दे रखा है, माउस, कीबोर्ड, मॉनिटर, और यहाँ पे इनकी क्वांटिटी दे रखी है, रेट दे रखी है और यूनिट्स दे रखी है। तो चलो हम इसको सेल्स वाउचर में मेंशन करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे tally वाउचर पे चले जाते हैं और यहाँ पे हम रेफरेंस नंबर डालते हैं, एंटर करते हैं। पार्टी नेम में हम डालेंगे यहाँ से कि हमने किस पार्टी को यहाँ पे माल सेल किया है। तो मान लीजिए हमने ये XYZ company को सेल किया है, तो यहाँ पे XYZ हम क्लिक करेंगे। हमने ऑलरेडी XYZ company create कर रखी है, एंटर करेंगे। यहाँ पे एंटर करते हुए हम आगे बढ़ जाएंगे और यहाँ पे हम सेल्स लेजर में सेल्स वाउचर को सेलेक्ट करेंगे। अब लिखा हुआ है यहाँ पे नेम ऑफ आइटम्स, आप कौन कौन से चीज़ें सेल करना चाहते हो। यहाँ पे लिस्ट में दे रखा है कंप्यूटर दे रखा है, माउस दे रखा है, कीबोर्ड दे रखा है और मॉनिटर दे रखा है। तो यहाँ से हम कुछ स्टॉक आइटम को सेल करके आपको दिखा देते हैं। तो चलो सबसे पहले हम टैली पे चलते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले अपने पास में कुछ स्टॉक आइटम क्रिएट कर रखे हैं। तो यहाँ पे देखो कंप्यूटर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आपको स्टॉक आइटम क्रिएट करना नहीं आता है तो मैं आपको डायरेक्टली हम बैक स्पेस करते हैं यहाँ से Alt+C करके आप डायरेक्टली यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। अब अपने पास में जो स्टॉक आइटम थे ऑलरेडी क्रिएट कर रखे हैं, तो हम यहाँ पे एस्केप करके स्टॉक आइटम को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे कंप्यूटर अकाउंट हम क्लिक करेंगे। क्वांटिटी हमारी दे रखी है यहाँ पे 10 पीसेज और रेट दे रखी है यहाँ पे हमारे पास में 5,500 रुपये, एंटर करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद में हम ले रखे हैं यहाँ पे हम माउस, तो माउस का भी हमारे पास में यहाँ पे ऑलरेडी स्टॉक आइटम बना हुआ है, तो एंटर कर लेंगे यहाँ से। और स्टॉक आइटम इसका सेल किया हमने 20 पीसेज, एंटर करते हो। तो यहाँ पे जो नेगेटिव स्टॉक दिखा रहा है इसका मीन क्या है, तो इसका मीन मैं आपको समझा देता हूँ कि नेगेटिव स्टॉक का मतलब होता है कि आप जो माल सेल कर रहे हो, जो स्टॉक आइटम सेल कर रहे हो वो आपके पास में अवेलेबल नहीं है, क्योंकि आपके पास में कोई पीसेज नहीं है, इसलिए वो नेगेटिव स्टॉक आपको बता रहा है। इसलिए जब भी आप कोई स्टॉक आइटम सेल करते हो तो सेल करने से पहले आपको वो स्टॉक आइटम आपके पास में होनी चाहिए, खरीदे हुए होने चाहिए। तो चलो हम इसको एंटर कर लेते हैं यहाँ से, और यहाँ पे इसकी भी रेट हम यहाँ पे डाल लेते हैं 550 रुपये, तो यहाँ पे एंटर कर लेंगे। ऐसे ही करके हम कीबोर्ड को भी यहाँ पे प्रेस कर लेंगे, कीबोर्ड का लेजर भी बना हुआ है। तो हम आपको एक एडिशनल स्टॉक आइटम बना के दिखा देते हैं ताकि आपको क्रिएट करना भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ऑल्ट प्लस हम सी करते हैं यहाँ से, और मान लीजिए हम यहाँ पे बना रहे हैं मॉनिटर का, एंटर करते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे हम मॉनिटर को पीसेस में मापते हैं, तो यहाँ पे पीसेस में ले सकते हो, नंबर्स में लेना चाहते हो नंबर्स में भी ले सकते हो। तो हम पीसेस पे क्लिक करते हैं, एंटर करते हैं और इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब यहाँ देखो हमने जो मॉनिटर है वो मान लीजिए हमने 5 पीसेस सेल किया है, जो कि नेगेटिव स्टॉक दिखाएगा क्योंकि हमारे पास में स्टॉक अवेलेबल नहीं है। एंटर करते हैं और मान लीजिए मॉनिटर की प्राइस है 4000 रुपये, एंटर करते हैं और एक्सेप्ट करते हैं। Name of item wise transaction को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आप इसका बिल देखना चाहते हो तो यहाँ से ऑल्ट प्लस पी प्रेस करके या फिर आप ऑप्शन पे क्लिक करके भी आप इसका बिल प्रिंट करके देख सकते हो। चलो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे यस पे क्लिक करते हैं, तो आपके सामने यहाँ पे एक बिल शो हो चुका है। इसको जूम कर लेते हैं हम ऑल्ट प्लस जेड के माध्यम से। तो ये बिल जो शो कर रहा है यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने क्या क्या खरीदा है, किस किस चीज़ का खरीदा है, कितनी कितनी क्वांटिटी में खरीदा है, वो सारी चीज़ यहाँ पे शो कर रखा है। तो ये स्टॉक आइटम वाइज अपने बिल जनरेट करके देख लिया। अब आप चाहते हो कि मैं बिना stock item wise bill generate करना चाहता हूँ कि सीधा लिखा हुआ है कि 5000 रुपये का या 10,000 रुपये का या 50,000 रुपये का माल सेल किया, तो इसके लिए आपको करना पड़ेगा accounting इनवॉइस में। तो चलो सबसे पहले हम इसको बैक स्पेस करते हैं यहाँ से, इस चीज़ को तो एक्सेप्ट कर लेते हैं यहाँ से कंट्रोल ए के माध्यम से। अगर आप इसी बिल को बिना स्टॉक आइटम बनाना चाहते हो तो इसके लिए आपको ऑल्ट प्लस आई प्रेस करना होगा। जैसे आप ऑल्ट प्लस आई प्रेस करते हो तो आपका बिल accounting इनवॉइस में कन्वर्ट हो जाएगा, बिना स्टॉक आइटम के ही आपका बिल जनरेट हो जाएगा। इसमें हम डायरेक्टली सेल्स का अमाउंट शो करेंगे, तो वही चीज़ हम यहाँ पे रेफरेंस नंबर डालेंगे, यहाँ पार्टी का नाम XYZ हम कंपनी सेलेक्ट कर लेते हैं, एंटर करते हैं। जो भी यहाँ पे डिटेल, डिस्पैच नंबर, एड्रेस वगैरह जो यहाँ फिल करना चाहो तो फिल कर सकते हो, एंटर कर दो। अब यहाँ पे हमारे पास में कोई स्टॉक आइटम नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप डायरेक्टली sales voucher को सेलेक्ट करोगे और आपने जितना भी माल सेल किया है उसका डायरेक्टली अमाउंट यहाँ पे प्रेस करोगे। मान लीजिए आपने 50,000 रुपये का यहाँ पे माल सेल किया है, एंटर कर लो। और आप इसके बिल देखना चाहते हो तो वही Alt plus P press करके आप बिल को भी जनरेट करके देख सकते हो। तो यहाँ पे हम जूम कर लेते हैं इसको, तो ये अपना डायरेक्टली यहाँ पे देखो आपके पास में कोई स्टॉक आइटम शो नहीं कर रहा है, यहाँ पे डायरेक्टली सेल लिखा हुआ है कि 50,000 रुपये का हमने सेल किया है। तो ऐसे करके हम दोनों प्रकार से बिल जनरेट कर सकते हैं सेल्स वाउचर के अंदर और अच्छे से देख सकते हैं। और आज की क्लास में हमने सीखा सेल्स वाउचर के अंदर एंट्री करना, बिल जनरेट करना, किस प्रकार से एंट्री को पोस्ट करते हैं और बिल जनरेट करते हैं। उम्मीद करते हैं आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। Thank you, धन्यवाद।